तो आज हम बात करेंगे चित्रकादीवटी के बारे में क्यमक्षानन है इसका निर्माण हम घर पर किस प्रकार कर सकते और इस चित्रकादी का उपयोग है दीपन पाचन और इसको गैस реसित में इसका किया जाता है और यह क्लासिक पर आपको यह उपलब्द आसानी से हो जाती है परन्तु जो बजार से मिलने वाली चित्रकादी वटी है उसमें उतनी गुडवत्ता नहीं होती और उसमें जो है नमक की मात्रा भी अधिक होती है तो जो आप चूसते हैं तो आपके जिवावी जलने लगती है तो ऐसे में हम चित्रकादी वटी को घर पर ही निर्माड़ करते हैं और जो हम निर्माड़ औशधी गरपर करते हैं उसके स्वाध भी अच्छा होता है जिवावी आपकी नहीं जलती है और सॴीर में काफी अच्छे एस अफेक्ट भी डालती है तो इस चित्रकादी वटी में हम कुछ τους अ आपको बताने वाले हैं तो आप हमारे साथ अंतक बने रहें अगर आप जड़िवूटी और आईरवेद में रूची रखते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में इस वीडियो को अपने मित्रों और दोस्तों को सेर करें तो आज की महतपूर जानकारी हम स्ट तो पर इसमें हमें चित्रक मूल इसमें थोड़ी लिखने में गल्ति हो गया चित्रक मूल है और इसकी हमें छाल लेना है 20 ग्राम अगले और शदियों को ज्यादा या कम ले सकते हैं मैंने इनको 20-20 ग्राम की कॉंटिटी में लिया है तो आपने मता नूशार इसको आगे जाए या कम ज़्यादा कर सकते हैं हमने 20 ग्राम सजी खार लिया है और इसमें 20 ग्राम हमने लिया है पंचले मड़ और इसमें त्रकोटा हमने 20 ग्राम लिया है इसमें काली मिर्च पीपली जो ह यह साबुत हैं और इसमाने 20 ग्राम्न कर घुटा का लेकित 20 ग्राम्न कर बिदुवी। साथ में यहीं में 20 ग्राम से सब्क्रशिया क्लिया है भिजवर्ण निवू का रष्याशिव अपको लेक्ट काओ कि इसमें उप्योग कर सकते हैं क्योंकि हम इसका मर्दन या इसकी भावना देकर इस वटी का उप्योग करने वाले हैं तो यह इस प्रिकार से यह 16 और शदियां हो जाती हैं जिसमें पंचलमण और इसमें तुरकोटा यह एक यह और शदिकी में गिंति की जाती है तो इस प्रिकार आप देवती का निर्मार कर सकते हैं उसके बाद इन जो रोव मोटेरियल यह जो हर्व हैं उनको हम अलाग-अलाग किसका कर लेते और यह और इस प्रिकार हमको बजार में बड़ी सीनीध के वाद को पॉडर बनाने के वाद सीना फृजवरा न ये उसकीTION बाबना देंगे बहाबना जब तक हम इसकी देते हैं तब तक हम इसकी कूछे फाइदे के बारे में बता दे तो दी जो चित्र कादी वटी है यह वात और कफ को दूर करती है सरीर में पित्त की मात्रा को बढ़ाती है और यह सरीर में दीपन पाचन का काम करती है जिनका खाना पचता नहीं है उसको पचाने का काम करती है जिन लोगों को भूक नहीं लगती यह खाया पी यह पच्ता नहीं है पेट में गैस बनती है पेट शाप नहीं होता है और पेट में भारीपन बना रहता है तो ऐसे लोगों के लिए यह चित्रकादी बटी आप 200 mg से लेके 500 mg की मात्रा में खाना खाने के बाद आप चूस सकते हैं जिससे आपका खाया पिया पचेगा और भूख खुलके लगती है और जिन लोगों को भूख नहीं लगती वो चित्रकादी बटी दोदो खाना खाने से एक गंता पहले ले ले उसे आपको भूख काफी अच का यूज किया जाता है उसी प्रिकार अगर आपको गठिया या आमबात में आप इस चित्रकादी बटी का उप्योग दो-दो गोली महराश्णदी कवात बला रिष्ट और दसमुलाकवात इन तीनों रिष्टों को आप दो-दो चम्मच ले ले यह छे चम्मच हो जाती है आधा का पानी के साथ आप इस चित्रकादी बटी दो गोली शुभएंदो गोली दुपैर और दो-गोली शाम यूज करते हैं तो आपके जो आहां वात है या जो आपके जोडों में जकडन निकाल देती है तो इस प्रिकार इस videos किया जाता है उसी परिकार आपके पेट में गैस अफरा रहती है पेड़ शाप नहीं होता है तो भी आप इस चितर कादी बटी का खाना खाने के बाद दो गोली चूसे तो आपका शुबै को पेड़ भी बहुत अच्छे से शाफ होता है तो हमारा जो पॉडर था वो तयार हो गया है के लिए उसके बाद हम हम इस चित्र कादि बटी में जो विजनारा नीभू की हम भावना देंगे अगर आपको विजनारा नीभू न लै तो आप अजयायान की रश्स को भावना देंगे तो इसको हम करीब पूरे आठ घंटे इसकी गोटाई करेंगे अच्छे से जब घोटते गोटते ये गोली बनाने लायक हो जाए आटे की तरह तो इसकी हम करेब 125 से लेके 500 mg की छोटी छोटी गोलियां तयार कर लेंगे और इन गोलियों को आप सुखा कर चायों में रख सकते हैं और इसका उपयोग लंबे समय तक कर सकते हैं तो मैं इसमें बताना भूल गया था कि इसमें जो पर्चलनवड है उसमें हमने से जो सावर नमक है उसकी जगह हमने इसमें सुद्ध नौशादर डाला है जिसे यह लीवर पर भी काफी अच्छा एफेक्ट डालती है तो इस चित्रकादी बटी में हमने इतना जो है परिव अज़ेंग नियुकर लग बनी है तो इसमें समयल भी बहुत अच्छी आती है तो इस प्रिकार आप चित्रकादी बटी का उप्यों घर पर कर सकते है जो पित फिर्विटिक के लोग हैं वो इस अशादी का यूज ज़्यादा ना करें अगर वो करते हैं तो अपने आसपड़ोज के जो वैद्ध है या आईरवेदिक डॉक्टर है उनकी देखने में करें क्योंकि ये पित वर्दक होती है इसका प्रयोग है लंबे समय तक आप करें कि अगर आप चित्रकादी वटी का निर्माड घर पर नहीं कर सकते तो आप बजार से मिलेवाली चित्रकादी वटी है उसका यूज कर सकते हैं और भूक, अफरा गैस जैसी समस्या से छुटकारा पास सकते हैं और इस प्रकादी बटी का उपयोग छोटे बचे यह प्रेग्नेंट औरत को नहीं करवाना चाहिए तो हम कल फिर मिलेंगे ऐसी ही आईवेदिक जानकारी के साथ तब तक आप स्वास्त रहें मस्त रहें जै हिंद